Namskar dosto aaj ki is video ke andar main aapko batane wala hu ki aap wifi की यानी bsnl fiber की इंटरनेट स्पीड को कैसे चेक करेंगे। अगर आप bsnl fiber लगवाना चाहते हैं या bsnl fiber की इंटरनेट स्पीड को टेस्ट करना चाहते हैं कि bsnl fiber के अंदर क्या इंटरनेट की स्पीड आ रही है, तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। इसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर bsnl fiber के इंटरनेट स्पीड को कैसे इंक्रीज करेंगे, कैसे लगाएंगे। तो चलिए आज की ये वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और एक एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, जिस एप्लीकेशन का नाम है bsnl fiber। Bsnl fiber मतलब BSNL Pro। BSNL Pro ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, इसको वहां से डाउनलोड करें। देख सकते हैं कि जो हमारे इंटरनेट पैक है यहाँ पर फोर्टी एम बी पी एस वाला पैक यहाँ पर आ रहा है और थर्टी थ्री टी बी तक का हमें यहाँ पर इंटरनेट प्रोवाइड करा रहा है। तो यहाँ पर जो हमारी ये देख सकते हैं ये डेटा पैक आ रहा है और जो स्पीड ऑफ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है bsnl fiber की इंटरनेट स्पीड यूजिंग स्पीड, तो आपने चेक कर लिया है कि आज के दिन के अंदर हमने लगभग दो जीबी तक का ही इंटरनेट खर्च करा है और टोटल अभी इस महीने के अंदर लगभग चार पाँच दिन हो चुके हैं, पाँच दिन में इक्यावन जीबी डेटा हम खर्च कर चुके हैं। यहाँ पर जो स्पीड आ रही है डाउनलोडिंग की वो तैंतीस जीबी की आ रही है और यहाँ अपलोडिंग हमने इतना जीबी कर दिया है, तेरह G B, three G B, three T B तक का हमारा रिमेनिंग यानी बचा हुआ है। यहाँ पर जो स्पीड आ रही है वो फोर्टी एम बी पी एस की स्पीड हमें देखने को मिलती है। चलिए यहाँ पर आपको इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने इंटरनेट की स्पीड को एज चेक करना चाहते हैं तो कर भी सकते हैं। यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से हमें हमारे इंटरनेट की जो स्पीड प्रोवाइड की जा रही है, स्पीड मिल रही है, वो हमें देखने को मिलेगी। देखते हैं हमारा चालीस एम बी पी एस तक का प्लान है तो क्या इंटरनेट की स्पीड हमें ये अवेलेबल कराता है। अब आपके सामने ही यहाँ स्पीड देखने को मिलेगी। ऑथेंटिकेट मैं बता रहा हूँ यहाँ पर जो है अवेलेबल वो देख सकते हैं। हमारे यहाँ मात्र और मात्र उन्नीस एम बी पी एस की स्पीड आ रही है केवल, जो कि आप देख सकते हैं। तो इससे ज़्यादा स्पीड हमें ये फ़िलहाल अवेलेबल नहीं करा रहा है। अगर मैं इंटरनेट पर जाता हूँ और यहाँ पर भी अगर हम सर्च करते हैं इंटरनेट पर, यहाँ पर हमें टाइप करना है, देखिए मैं यहाँ पर आपको ले चलता हूँ। तो दोस्तों आपको इंटरनेट पर जाना है और वहां सर्च कर लेना है स्पीड। इस देखिए स्पीड टेस्ट बाय ओखला यहाँ पर आ रहा है, तो इस पर भी हम स्पीड टेस्ट करते हैं कि हमारी स्पीड क्या आ रही है। देखते हैं यहाँ पर यह स्पीड को टेस्ट करेगा और यहाँ पर इसकी जो स्पीड आएगी ओरिजिनल ऑथेंटिकेट स्पीड वो हमें बताएगा। यहाँ पर हम गो पर क्लिक करते हैं। गो पर हम जैसे ही हमने क्लिक करा और नीचे आप देख सकते हैं कि हमारा ये bsnl का जो फाइबर कनेक्शन है bsnl यहाँ पर आ चुका है, देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर जो ओरिजिनल स्पीड हमें देखने को मिलेगी इस एरिया के अंदर, यहाँ पर ये बताएगा कि क्या स्पीड हमें अवेलेबल हो रही है। तो देख सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर, तो ये चेक कर रहा है।
यहाँ से जो हमारी स्पीड ये चेक करके बता रहा है हमें लगभग छः एम बी पी एस की स्पीड अवेलेबल हो रही है डाउनलोडिंग में, जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है लगभग छः एम बी पी एस, इससे ज़्यादा ऊपर तक नहीं जा पा रहा है। तो चालीस एम बी पी एस का हमारा इंटरनेट पैक है, लेकिन छः एम बी पी एस हमें अवेलेबल करा रहा है। इसके साथ ही दोस्तों ये जो डाउनलोडिंग की स्पीड यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो रही है। नीचे वाले में चलते हैं, इस फास्ट डॉट कॉम से हमने वहाँ चेक कर ही लिया था। एक और यहाँ पर ये चेक करने वाला है तो इस पर हम चेक कर लेते हैं। तो भैया जो एक्चुअल स्पीड BSNL प्रोवाइड करा रहा है वो स्पीड अब तो हमें यहाँ पर फिलहाल के तौर पर देखने को नहीं मिल रही है। हमने काफ़ी वेबसाइट्स पर ट्राई करा है, चेक करा है, लेकिन हमें स्पीड यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। तो आप भी अगर BSNL fibre as a use करते हैं तो चेक कर सकते हैं कि इंटरनेट की क्या स्पीड यहाँ पर अवेलेबल होती है। चालीस एम बी पी एस में दस एम बी पी एस की स्पीड आ रही है डाउनलोडिंग की, ओनली फॉर दस। मैंने यहाँ सिक्सटी एम बी पी एस का पहले प्लान ले रखा था, उसमें और घटिया स्पीड आ रही थी। चलो इस चालीस में दस तो आ रही है। अब मैं सोच रहा हूँ इसको बीस एम बी पी एस या तीस एम बी पी एस करता हूँ तो दस एम बी पी एस की तो स्पीड आएगी। तो देखिए कि BSNL की स्पीड बिल्कुल भी ज़्यादा बढ़िया स्पीड हमें देखने को नहीं मिल रही है। आई होप अगर आप लेना चाहें तो लीजिए, अदरवाइज़ मेरी तो इच्छा नहीं है। लेकिन अगर आपके एरिया में इंटरनेट की स्पीड मोबाइल में ही बढ़िया आ जाती है तो आपको फिर इसमें पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई काम की इंटरनेट की स्पीड आपको ये अवेलेबल नहीं कराता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारी बारह बारह पॉइंट नौ की तो हमारी डाउनलोडिंग स्पीड है और उनतीस की यहाँ अपलोडिंग स्पीड है। तो कोई बढ़िया डाउनलोडिंग अपलोडिंग की स्पीड हमें देखने को नहीं मिल रही है। तो इस प्रकार से आप BSNL की स्पीड को चेक कर सकते हैं कि BSNL में कितना डेटा यूजेज हुआ है, क्या यूजेज हुआ है, कितना खर्च हुआ है, वो आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। तो कुछ ये थे स्टेप जिनको फॉलो करके आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। आई होप अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस हम हमारे चैनल के जरिए लाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा काम की रहती है। तो इन वीडियोस के लिए लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you watching in this video.